My dear students, welcome back to my channel. आज हम इस वीडियो में चित्रकला से संबंधित प्रश्नों को पढ़ेंगे। जो क्वेश्चन शेष रह गए थे उसको हम लोग इस वीडियो में पढ़ेंगे। इसकी पहले वीडियो में हमने जो है पार्ट वन पार्ट टू से बीस बीस क्वेश्चनों को पढ़ा, तो इस पार्ट में जो है हम लोग बीस क्वेश्चनों को पढ़ेंगे जो आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होगा। तो आइए देखते हैं। इसमें इस वीडियो का पहला प्रश्न है जो है बाघ की गुफाएं, ठीक है, बाघ की गुफाएं निम्नलिखित किस प्रदेश में हैं? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात और राजस्थान। तो जो बाघ की गुफाएं हैं वो मध्य प्रदेश में है, ठीक है। बाघ में अगर पूछा जाए कि बाघ की गुफा में कुल कितनी गुफाएं हैं तो इसमें नौ गुफाएं हैं, ठीक है, और मध्य प्रदेश में स्थित है। अगला देखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के जीवन में किस पशु का सर्वाधिक महत्व था? गाय, हाथी, भैंस, बैल। तो सिंधु घाटी सभ्यता में जो है कुबड़ वाले सांड का बहुत महत्व था, ठीक है। वहाँ के लोग जो है सिंधु घाटी सभ्यता के लोग कुबड़ वाले सांड का जो है पूजा करते थे, ठीक है। तो चूंकि यहाँ पे सांड तो है नहीं, लेकिन यहाँ पे हम लोग बैल को महत्व देंगे ज़्यादा, तो बैल का ज़्यादा महत्व, ठीक है। और कुबड़ वाले सांड अगर है तो वहाँ पे लिख देंगे सांड या बैल में से कोई एक ऑप्शन सही हो सकता है। घायल सुअर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि घायल सुअर का प्रसिद्ध प्रागैतिहासिक चित्र निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्राप्त हुआ है? मिर्जापुर, होशंगाबाद, पंचमढ़ी, रायपुरगढ़। तो घायल सुअर का जो चित्रण हुआ है वो मिर्जापुर में प्राप्त हुआ है, और मिर्जापुर कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में, ठीक है। अगला देखेंगे, निम्नलिखित में से गर्म रंग कौन सा है? तो गर्म रंग की पहचान आप कैसे कर पाएंगे? जो रंग हमारी आंखों को उष्णता प्रदान करे वो गर्म रंग होता है, लेकिन उसकी पहचान करना सबसे आसान तरीका है कि जिन रंगों में लाल पीले का समावेश हो, ठीक है। अगर लाल पीला का समावेश उस रंग में है तो गर्म रंग होगा, ठीक है। तो हरा में तो लाल पीला दिखेगा नहीं, काला में भी लाल पीला नहीं होता है, लेकिन लाल में लाल पीला जरूर हो जाएगा, ठीक है। तो लाल में तो लाल जरूर होगा ना, नीला में तो लाल होता नहीं है। तो लाल और पीला का अगर मिश्रण किसी रंग में है तो गर्म रंग होगा, तो इसमें ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, लाल। इसी तरह आपको कलर फिल कर देना है गोली को। निम्नलिखित में से तटस्थ रंग है, ठीक है। तटस्थ रंग होते हैं समीपवर्ती रंग, जो शेड और लाइट सेट करने के लिए जो है काम आते हैं, ठीक है। किसी चित्र में हमें छाया प्रकाश दिखाना होता है तो हम लोग इन्हीं रंगों का यूज करते हैं। छाया दिखाना होता है तो आप लोग काले रंगों का यूज करते हैं, प्रकाश दिखाना है तो सफ़ेद रंगों का। तो यही सफ़ेद और काला ही तटस्थ रंग कहलाते हैं। तो सफ़ेद काला में देखें पीला, नीला, लाल, सफ़ेद, तो इसमें सफ़ेद है। अगर जोड़ा पूछा जाएगा तो सफ़ेद और काला होगा, ठीक है। तो दो रंग होते हैं, चूँकि काला तो है नहीं, लेकिन यहाँ पे सफ़ेद हम कर लेंगे।
अगला है बैगनी रंग किन दो रंगों से मिश्रण से बनता है? तो बैगनी रंग जो है लाल और नीला से मिलकर बनता है। तो ऑप्शन नंबर में लाल पी, पीला लाल, लाल नीला, लाल पीला, हरा नीला। तो बैगनी है लाल और नीला से मिलकर बनता है, तो ऑप्शन नंबर बी सही है। आगे देखेंगे राजपूत शैली किस धर्म पे आधारित है? यहूदी धर्म, जैन धर्म, हिंदू धर्म और बौद्ध धर्म। तो राजपूत जो शैली थी ये राजस्थान की शैली है, तो ये हिंदू धर्म पे संबंधित थी, ठीक है। राजस्थानी शैली जो है हिंदू धर्म पे संबंधित थी, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि आलेखन का सर्वप्रथम बहुत सर्वप्रथम महत्व क्या है, ठीक है। आलेखन का महत्व क्या है? वस्तु को आकर्षक बनाना, वस्तु को उपयोगी बनाना, वस्तु को कीमती बनाना, वस्तु को टिकाऊ बनाना, ठीक है। तो आलेखन का जो सबसे ज़्यादा महत्व है वो वस्तु को आकर्षण बनाना। जब आकर्षक आप बनाएंगे तो आलेखन जो है सबसे सुंदर दिखेगा, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन नंबर जो ए है ए सही है, वस्तुओं को आकर्षक बनाना। देखिए एक त्रिभुज के समस्त कोणों का योग कितने अंश का होता है? साठ अंश, एक सौ बीस अंश, एक सौ अस्सी अंश, एक तीन सौ साठ अंश। तो एक त्रिभुज में तीनों कोणों का योग कितने का होता है? एक सौ अस्सी अंश का होता है, ठीक है। चाहे जिस प्रकार के त्रिभुज है तीनों कोणों को जोड़ेंगे तो एक सौ अस्सी अंश ही होंगे। अगला है राजस्थानी चित्रकला में शिकार दृश्य किस शैली से अधिक हुआ है? मेवाड़ शैली, देखें इसको हटा दें, ये मेवाड़ है, मेवाड़ शैली, कोटा शैली, जयपुर शैली, किशनगढ़ शैली। तो शिकार का जो दृश्य है वो राजस्थानी शैली की उपशैली है कोटा शैली। तो कोटा शैली में जो है शिकार के दृश्य ज़्यादा हैं। किस पेंसिल से खींची गई रेखाएं सर्वाधिक हल्की होती हैं, ठीक है। यहाँ पे गहरी भी पूछा जा सकता है, हल्की भी पूछा जा सकता है, ठीक है। अगर गहरी पूछा जाए या काली तो आप एच भी लगाएंगे, ठीक है। और हल्की पूछा जाएगा तो आपको एच लगाना है, ठीक है। तो इसमें एच वाला जो है हल्का होगा, यहाँ पे टू एच कर लेंगे, और गहरी पूछा जाएगा तो एच भी लगाएंगे। देखिए इसके पहले तटस्थ रंग हम देखे हैं, उसमें जो है तटस्थ रंग में क्या था कि सफ़ेद और काला होता है, ठीक है। इसमें देखेंगे तटस्थ रंग कितने होते हैं, चार दो एक, ये भी चार है, तो इसको आप लोग तीन भी कर सकते हैं या पाँच कर सकते हैं। चलिए हम पाँच भी कर दें। तो तटस्थ रंग होते हैं दो, ठीक है। इसमें कौन कौन से रंग होते हैं? इसमें होता सफ़ेद और काला। अगर पूछा जाए तो बताएंगे सफ़ेद और काला, ये दोनों तटस्थ रंग होते हैं। सफ़ेद जो है प्रकाश दिखाने के लिए, काला छाया दिखाने के लिए। अब देखेंगे लोक शैली के चित्रकार थे यामिनी राय, शैलेंद्र नाथ डी, यानी एस बेंद्रे इनका पूरा नाम है, या अमृता शेरगिल। तो लोक कला के चित्रकार हैं यामिनी राय, ठीक है। अगला है वास्तुकला, मूर्तिकला और चित्रकला की त्रिवेणी किन गुफाओं को कहा जाता है? बाघ गुफा, बादामी गुफा, अजंता गुफा, जोगीमारा गुफा।
तो इसमें ऑप्शन नंबर जो बाग पहला देखेंगे बाघ गुफा, बादामी, अजंता, जोगीमारा, तो इसमें ऑप्शन बी जो है वह बादामी गुफा, ठीक है। इसी यह शिव विवाह से संबंधित भी गुफा है कि बादामी गुफा जो है शिव विवाह से संबंधित, ठीक है। अक्सर पूछा जाता है कि शिव विवाह से संबंधित गुफा कौन सी है, तो बादामी गुफा, ठीक है, जिसको वातापी के नाम से भी जानते हैं। इस गुफा का निर्माण चालुक्यों ने करवाया था, ठीक है। ये कर्नाटक में स्थित है। कौन सा रंग इंद्रधनुष का नहीं है? काला, पीला, हरा, नीला, ठीक है। तो इंद्रधनुष में आपको पता है बैनी आफ पीनाला, तो इसमें काला नहीं होता है, तो इसमें ऑप्शन नंबर ए जो है वो काला नहीं होता है, बाकी सभी रंग होते हैं। अगला देखेंगे, कौन सी पेंसिल से बनाई रेखाएं अधिक काली होती हैं? ये हर बार पूछा जाता है और कई पेपर में मिला है। तो सबसे ज़्यादा काली पेंसिल जो होती है वो एच बी होती है, ठीक है। अगर मुलायम पूछेगा तो मुलायम जो है बी वाला पेंसिल, मुलायम, ठीक है। एच वाला हार्डनेस होता है, कठोरपन अगर पूछा जाए तो एच वाला सबसे कठोर एच होगा, और मुलायम वाले में बी वाला सबसे ज़्यादा नंबर वाला अगर होगा, जैसे सिक्स बी नाइन बी, तो सबसे ज़्यादा मुलायम होगी। अगला है चित्रकला से संबंधित ग्रंथ है मेघदूत, रामायण, महाभारत, हेरिटेज ऑफ अजंता। तो चित्रकला से संबंधित ग्रंथ पूछा है तो ग्रंथ में रामायण, ठीक है। रामायण में जो है मय नामक चित्रकार ने जो है सीता की स्वर्ण प्रतिमा बनाई थी, ठीक है। चित्रकार थी, चित्रकार था मैं, और मय नामक चित्रकार ने जो है सीता जी की स्वर्ण प्रतिमा को बनाया था, ठीक है। ये रामायण काल में था। अट्ठावन देखेंगे, शीतल रंग कौन सा है? शीतल मीन्स ठंडा रंग, तो ठंडा रंग की पहचान नीला और हरा। जिन रंगों में नीला हरा दिखे वो सब शीतल रंग होते हैं, ये हमारी आंखों को शीतलता प्रदान करते हैं। तो लाल में तो हरा मिलेगा नहीं, पीला में भी हरा नीला नहीं मिलेगा, ठीक है। बैगनी में भी नीला मिल जाएगा लेकिन हरा नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इसमें जो हरा है वो शीतलता प्रदान करता है, तो ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला देखेंगे, अजंता की गुफाओं की पेंटिंग किस काल की है? मुगल काल की, गुप्त काल की, बौद्ध काल की, जैन काल की, ठीक है। तो अजंता की गुफाओं की पेंटिंग जो है गुप्त काल की है, ठीक है। अजंता की गुफा जो है गुप्त काल में इसका निर्माण हुआ था। इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है, कला शब्द किस भाषा से संबंधित है, किस भाषा से लिया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत बार पूछा गया है कि कला शब्द जो है किस भाषा से लिया गया है, संस्कृत से, हिंदी से, अंग्रेजी से, मराठी से। तो कला शब्द जो है संस्कृत भाषा से लिया गया है, तो संस्कृत से कड़, कल या कड़ धातु से, जिसका मतलब चित्रित करना या बनाना, ठीक है, संस्कृत से। तो ये जो है ये बीस क्वेश्चन के सेट आपके कंप्लीट हुए। आई होप ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको समझ में आए तो इसको लाइक शेयर कमेंट करें और कमेंट के माध्यम से बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और आप कमेंट के बॉक्स में लिखें कि आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए और हम आपके लिए वीडियो बनाएंगे, ठीक है। तब तक के लिए take care, thank you, good bye.